हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आज हम हिंदी व्याकरण में लेक्चर नंबर 23 करेंगे। इसके पहले हम लेक्चर नंबर 22 तक कर चुके हैं, जिसके अंतर्गत हमने वर्णमाला, स्वर, व्यंजन, स्वरों का वर्गीकरण, व्यंजनों का वर्गीकरण और संधि, समास, ये सारे टॉपिक कवर किए हैं। अगर आपको इस, इन सारे टॉपिक में कोई भी दिक्कत हो तो आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज हम रस। रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद। काव्य को पढ़ने या सुनने से जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहा जाता है। सर्वप्रथम भरत मुनि ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में रस का उल्लेख किया है। भरत मुनि के अनुसार रस की संख्या आठ होती है। भरत मुनि ने अपने रस, रस सूत्र में अस्थायी भाव का उल्लेख नहीं किया है। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि रसों की मुख्य संख्या जो होती है वो नौ होती है, लेकिन हमारे जो सर्वप्रथम जो भरत मुनि थे इन्होंने रसों की संख्या जो है आठ बताई। लेकिन सर्वसम्मत के अनुसार रस की संख्या क्या होती है, वो होती है ग्यारह। और नाट्य विधा के अनुसार रस की संख्या होती है नौ। रस को काव्य की आत्मा या काव्य का प्राण तत्व माना जाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। कभी-कभी आपके रस से क्वेश्चन डायरेक्ट ना पूछ करके उसके बैकग्राउंड या इतिहास से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता है। तो ये सारे चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए कि रस को मुख्यतः किसने कहाँ पे लिखा। रस के अवयव और अंग, पहला है विभाव, दूसरा अनुभाव, तीसरा संचारी भाव अथवा व्यभिचारी भाव और चौथा अस्थायी भाव। अब विभाव क्या होता है? रस को समझने के लिए हमें ये चार चीज़ें बहुत ढंग से जाननी होगी। विभाव क्या होता है? भावों की उत्पत्ति के कारण विभाव माने गए हैं। भाव, हमारे मन में जो भाव उठते हैं उनका जो उत्पत्ति का कारण क्या होता है, वो होता है विभाव। अर्थात जो पदार्थ, व्यक्ति अथवा बाह्य विकार अन्य व्यक्ति के हृदय में भावोद्रेक करता है वो उन कारणों को विभाव कहते हैं। मतलब जिस भी बाहरी कारण, जस जो भी चीज़ें हम बाहरी देखते हैं उसकी वजह से हमारे मन में जो भाव उत्पन्न होते हैं उन्हीं कारणों को विभाव कहते हैं। विभाव दो प्रकार के होते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव क्या है? जिसका आलंबन या सहारा पाकर अस्थायी भाव जगते हैं। जिस चीज को देख करके हमारे मन में भाव प्रकट होते हैं उसे आलंबन विभाव कहते हैं। जैसे नायक नायिका आलंबन विभाव के दो पक्ष होते हैं। एक पक्ष का दूसरे पक्ष को देख करके जो भाव उत्पन्न होता है उसे हम आलंबन, आश्रयालंबन और विषयालंबन कहते हैं। जैसे देखते हैं आश्रयावलंबन और विषयालंबन, जिसके मन में भाव जगे वह आश्रयालंबन होता है तथा जिसके प्रति या जिसके कारण मन में भाव जगे वह विषयालंबन कहलाता है। उदाहरण देखते हैं तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। मतलब आपने अभी देखा यहाँ पे कि विभाव क्या होता है। विभाव हमारे भाव की उत्पत्ति के कारण विभाव माने गए हैं। हमारे मन में जो भाव उत्पन्न होते हैं उसका उत्पत्ति का कारण क्या है? विभाव। मतलब जब हम कोई बाहरी चीज़ देखते हैं तो हमारे मन में जो भाव उत्पन्न हुआ या हमारे हृदय में जो भाव उद्रेक करता है उन कारणों को ही विभाव कहते हैं। इसमें आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव क्या होता है? एक होता है नायक और दूसरी नायिका। नायक और नायिका के मन में जो भी विभाव या अनुभाव उत्पन्न होते हैं उसमें एक अलग ही तरह का आश्रयावलंबन और विषयालंबन, जिस, जिसको हम कहेंगे जिसके मन में भाव जगे वो आश्रयालंबन होगा और जिसके प्रति जिसके कारण मन में भाव जगे वो होता है विषयालंबन। उदाहरण देखिए तब ज़्यादा समझ में आएगा। यदि राम के मन में सीता के प्रति रति का भाव जगता है तो राम आश्रय होंगे और सीता विषय। मतलब राम आश्रय अवलंबन होंगे और सीता विषयालंबन। राम के मन में सीता के प्रति जो रति का भाव जगता है वो सीता को देख के जगता है ना, तो सीता उस उनके लिए क्या हो गई? विषयालंबन हो गई। और आश्रयालंबन कौन हुए? वो राम हो गए। चलिए देखते हैं उद्दीपन विभाव। उद्दीपन विभाव क्या है? जिन वस्तुओं या परिस्थितियों को देखकर अस्थायी भाव उद्दीप्त होने लगता है उद्दीप्त विभाव कहा जा कहलाता है। जिन वस्तुओं को देखकर और उस परिस्थितियों में जब कोई विषम जब कोई स्पेशल परिस्थिति होती है जिसमें देखकर या जिस वस्तु को देखकर व्यक्ति के मन में अस्थायी भाव उत्पन्न होता है तो उसे उद्दीपन विभाव कहते हैं। मतलब किसी वस्तु, किसी एक पर्टिकुलर वस्तु को देखकर और उस तरह की परिस्थितियों में जब कोई भाव उत्पन्न होता है तो उसे उद्दीपन विभाव कहते हैं। जैसे चांदनी, कोकिल, कूंजन, एकांत स्थल, रमणीक उद्यान, नायक या नायिका की शारीरिक चेष्टाएँ आदि। चांदनी रात में कोयल कूक रही है तब, या एकांत स्थल है या रमणीक उद्यान है, तो ऐसे ऐसे जो एटमॉस्फेयर क्रिएट होते हैं उसमें जो नायक जो भाव उत्पन्न होते हैं वो उद्दीपन विभाव के अंतर्गत आते हैं। ये सब क्या है? ये नायक नायक और नायिका को एक दूसरे के प्रति उद्दीप्त कर रहे हैं।
चलिए आगे देखते हैं, अनुभाव क्या है। आंतरिक मनोभावों के जो शारीरिक व्यंजन होते हैं उनको अनुभाव कहते हैं। आंतरिक मनोभाव, जैसे आपके मुंह पे जो, आपके मुंह का जो एक्सप्रेशन होगा, मतलब नायक और नायिका के मुंह का जो एक्सप्रेशन होगा, उस एक्सप्रेशन को ही अनुभाव कहते हैं। किसी भी चीज़ को अगर वहाँ पे उन्हें अच्छा फील हुआ तो उनका एक्सप्रेशन गुड वे में होगा, अगर उन्हें बुरा फील हुआ तो उनका एक्सप्रेशन क्या होगा, बैड होगा। तो इस तरह से जो एक्सप्रेशन होता है उसको कहते हैं अनुभाव। अर्थात आलंबन और उद्दीपन विभाव का रम, का अर्थात आलंबन और उद्दीपन विभावों के कारण उत्पन्न भावों को बाहर प्रका-, प्रकाशित करने वाले कार्य अनुभाव कहलाते हैं। कहने का सेंस ये है कि जो भी उद्दीपन विभाव के कारण भाव उत्पन्न होते हैं वो उनके, उनके फेस पे, उनके चेहरे पे भाव वो प्रकट करते हैं, उन, उन्हें क्या कहते हैं, अनुभाव कहते हैं। जैसे गुस्से में मुंह लाल हो जाना, ये एक भाव को प्रकट कर रहा है। होठ फट-, फड़कना, दिल धड़कना, नथुने फूल जाना, प्रेम में पसीना आना, घृणा में नाक सिकुड़ना, ये सारे क्या हैं, एक भाव को प्रकट कर रहे हैं। हर एक, हर एक एक्टिविटी का अपना एक भाव है। गुस्से में मुंह लाल होना भी एक भाव है, नथुने फूल जाना भी एक भाव है, घृणा में नाक को सिकोड़ना भी एक भाव है। चलिए आगे देखते हैं संचारी भाव और व्यभिचारी भाव। जो भाव स्थायी भाव के सहायक रूप में आकर उनसे मिल जाएं वे संचारी भाव कहलाते हैं। जो भाव अस्थायी भाव के सहायक रूप में आकर उनसे मिल जाएं उन्हें संचारी भाव कहते हैं। जब किसी परिस्थिति में कोई उद्दीपित कार्य होता है जिसकी वजह से उसके मन में संचारी भाव उत्पन्न होता है तो उसको उसमें सहायक सहायता जो करता है वो होता है व्यभिचारी भाव। अनुकूल परिस्थितियों में घटते बढ़ते रहते हैं। ये संचारी भाव जो होते हैं, अगर आप परिस्थिति अनुकूल है तो वो बढ़ेंगे, अगर परिस्थिति अनुकूल नहीं है तो वो घट जाएंगे। मन में संचरण करने वाले आने जाने वाले भाव को क्या कहा जाता है, संचारी या व्यभिचारी भाव। मतलब थोड़ी ही देर में मन का भाव कुछ और होना और थोड़ी देर में मन का भाव कुछ और हो जाना, वो क्या कहलाता है, संचारी भाव कहलाता है। भरत मुनि के अनुसार पानी में उठने और आप ही आप विलीन होने वाले बुलबुले के समान होते हैं ये संचारी भाव। मतलब ये क्षणभंगुर होते हैं, थोड़ी देर में इन इनकी वजह से भाव कुछ और होता है, थोड़ी देर में इनकी वजह से भाव कुछ और होता है। तो ये क्या भरत मुनि ने इनको क्या कहा, पानी में उठने वाले बुलबुले के समान। इनकी संख्या कितनी मानी गई है, तैंतीस मानी गई है। ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि भरत मुनि ने संचारी भावों की संख्या कितनी बताई है। इस तरह से भी कभी-कभी आपको डायरेक्ट आपके रस से क्वेश्चन ना पुटअप करके उसके बैकग्राउंड से क्वेश्चन पुटअप करता है, तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। चलिए अब लास्ट है अस्थाई भाव।
अस्थाई भाव का मतलब प्रधान भाव होता है। प्रधान भाव वही हो सकता है जो रस की अवस्था तक पहुँचता है। अस्थाई भाव, यहाँ पे हमने देखा था ना संचारी भाव क्या था। संचारी भाव में क्या होता है कि जो परिस्थितियों के अनुसार चेंज होता रहता है, लेकिन अस्थाई भाव जो होता है वो एक प्रधान भाव होता है जिस जो रस की अवस्था तक पहुँचता है, जो जो नायक या नायिका के मन तक टिका रहता है। काव्य नायक में एक अस्थाई भाव शुरू से आखिरी तक होता है। अस्थाई भाव की संख्या नौ मानी गई है। अस्थाई भाव ही रस का आधार है। मतलब अब यहाँ पे देखिए आपका क्लियर हो रहा है रस के बारे में। अस्थाई भाव की संख्या कितनी मानी गई है? नौ मानी गई है और अस्थाई भाव ही रस का आधार है। एक रस के मूल में एक अस्थाई भाव रहता है। इस तरह से रसों की संख्या भी नौ है। हर एक रस का एक अस्थाई भाव होता है। इस तरह से टोटल जो रस हैं वो हो जाते हैं नौ, जिन्हें हम कहते हैं नौ रस। बाद के आचार्यों ने दो भाव और जोड़ दिए। कौन कौन से? वात्सल्य और भगवत विषयक रति को अस्थाई भाव की मान्यता दी। इस प्रकार अस्थाई भाव की जो संख्या हो जाती है वो ग्यारह तक पहुँच जाती है। लेकिन इसमें कुछ विद्वान ऐसे हैं जिन्होंने कहा कि जो रस हैं वो केवल नौ हैं। वो नौ क्यों होते हैं? जो नाट्य विधा के लोग हैं उनका कहना है कि जो भक्ति और वात्सल्य रस है जो कि दसवें और ग्यारहवें नंबर पर आते हैं, उनका अस्थाई भाव रति है। अब अस्थाई भाव रति है तो रस रति अस्थाई भाव तो आपका श्रृंगार रस का भी है। भक्ति रस को इस विषयक रति, वात्सल्य को संतान विषयक रति कहते हैं। और हमारा जो श्रृंगार रस का अस्थाई भाव है वो भी रति होता है। नाट्य विधा के लोग श्रृंगार रस के अंतर्गत ही ये दोनों रसों को देखते हैं, जिससे ग्यारह की बजाय ये नौ ही हो जाते हैं। नौ रस कैसे होते हैं? नाट्य विधा के जो लोग हैं वो आपके वात्सल्य रस को, वात्सल्य और भगवत विषयक रति को क्या कहते हैं? ये दोनों श्रृंगार रस के अंतर्गत रखते हैं, जिसकी वजह से अब रसों की संख्या हो जाती है नौ। अब देखते हैं हम रस के भेद। अस्थाई भावों की प्रारंभिक नौ नौ संख्या के आधार पर ही रस के भेद किए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। मतलब आपके अगर आप वात्सल्य रस और भगवत विषय रति को श्रृंगार रस के अंतर्गत इंक्लूड कर लेते हैं, क्योंकि सब में रति ही आता है, तो अगर इस इनको हम इंक्लूड कर लेते हैं तो टोटल रसों की संख्या नौ होती है। लेकिन अगर हम इसको एक्सप्लेन करते हैं तो टोटल रसों की संख्या कितनी हो जाती है? ग्यारह हो जाती है। लेकिन हमारे भरत मुनि ने रसों की संख्या आठ बताई है। तो इस तरह से आपका तीन तरह का क्वेश्चन बनता है।
पहला, भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? वो हो जाती है आठ। नाट्य विधा के लोगों के अनुसार रसों की संख्या कितनी हो जाती है? वो हो जाती है आपकी नौ। और कुछ विद्वानों के अनुसार रसों की संख्या कितनी हो जाती है? वो हो जाती है ग्यारह। तो अगर लेकिन हमें मुख्यतः कितने रस पढ़ने होते हैं? यहाँ पे हमें मुख्यतः नौ रस ही जानने और पढ़ने होते हैं। नौ रस में आपका श्रृंगार रस के अंतर्गत ही आपका वात्सल्य रस और भक्ति रस को हम इंक्लूड कर लेते हैं। चलिए इसमें हम देखते हैं रस के भेद। अस्थायी भावों की प्रारंभिक नौ संख्या के आधार पर ही रस के भेद किए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। रस के नाम और उसके अस्थायी भाव। श्रृंगार रस नंबर वन पे श्रृंगार रस और इसका अस्थायी भाव क्या है? रति। देखिए यहाँ पे श्रृंगार रस का भी अस्थायी भाव रति है और इसके पहले हम लोग पढ़े थे वात्सल्य रस और भगवत विषयक रस, भगवत विषयक रस, इसकी भी जो अस्थायी भाव होती है वो रति के अंतर्गत ही आती है। तो इस तरह से जो रस हो जाते हैं वो इन, इसको इंक्लूड करने की वजह से टोटल नौ हो जाते हैं, लेकिन अगर इसको हम एक्सप्लेन करें तो टोटल ग्यारह होते हैं। अब आप ये जब भी इस तरह के क्वेश्चन आए रसों की संख्या के बारे में, तो पहले आप ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए कि रस आपको कितने रस के बारे में पूछ रहा है। नंबर वन हम लोग देखे थे श्रृंगार रस जिसका स्थायी भाव रति था। दूसरा करुण रस जिसका स्थायी भाव होता है शोक। अद्भुत रस जिसका स्थायी भाव होता है विस्मय। रौद्र रस जिसका स्थायी भाव होता है क्रोध। वीर रस जिसका स्थायी भाव होता है उत्साह। हास्य रस जिसका स्थायी भाव होता है हास्य। भयानक रस जिसका स्थायी भाव होता है भय। बीभत्स रस जिसका स्थायी भाव होता है घृणा। शांत रस जिसका स्थायी भाव होता है निर्वेद। वात्सल्य रस जिसका स्थायी भाव होता है वात्सल्य रति। और भगवत भक्ति रस जिसका स्थायी भाव होता है भगवत विषयक रति। तो इस तरह से टोटल संख्या जो हो रही है वो हो रही है इलेवन, लेकिन जो मेन मुख्य जो अगर आपसे संख्या पूछता है तो वो होता है आपके नौ केवल। क्लियर? ये देखिए आपके जो ये अस्थायी भाव आपके दिखाई दे रहे हैं, क्रोध, उत्साह, हास्य, भय, घृणा, निर्वेद, वात्सल्य, ये सारे आपके जब हम यहाँ पे अब पढ़ रहे थे इसके पहले यहाँ पे देखिए अनुभाव में जब हम लोग पढ़ रहे थे, आंतरिक मनोभाव के जो शारीरिक व्यंजन होते हैं उनको अनुभाव कहा जाता है। यही अनुभाव ही आपके क्या हो जाते हैं, यही अनुभाव ही आपके अस्थायी भाव के रूप में कन्वर्ट हो जाते हैं। यही अनुभव आपको जब आपका मेन रस में आप पहुंच जाते हैं तो वो अस्थायी भाव में कन्वर्ट हो जाते हैं और उनका अपना एक स्थान हो जाता है। जैसे श्रृंगार रस का क्या हो जाता है, रति हो जाता है, करुण रस का क्या हो जाता है, शोक हो जाता है, अद्भुत रस का हो जाता है विस्मय, रौद्र रस का क्रोध और वीर रस का उत्साह, हास्य रस का हास्य और भयानक रस का भय और विभत्स रस का घृणा यानी कि निंदा करना, शांत रस का निर्वेद और वात्सल्य रस का वात्सल्य रति और भक्ति रस का भगवत विषयक रति। देखिए, जब हम ध्यान से ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे जब आगे वाले आने वाले टॉपिकों में, तो उसमें जब आप पढ़ेंगे श्रृंगार रस, तो श्रृंगार रस में रति का मतलब होता है प्रेम और यहाँ पे वात्सल्य का मतलब भी प्रेम और भक्ति रस में का भी जो अस्थाई भाव रति यानी कि प्रेम है, ये सब में अपना एक अलग, सबका मेन मतलब तो प्रेम से ही है, लेकिन श्रृंगार का मतलब एक आपका जब श्रृंगार रस के भी दो भेद आगे आप पढ़ेंगे तो उसमें भी आपको प्रेम, एक नायक नाय, नायक नायिका का प्रेम है, एक उसमें संयोग और वियोग, दो तरह के प्रेम आपको देखने को मिलेंगे। और इसमें भी देखिए वात्सल्य का मतलब होता है माँ का अपने संतान के प्रति प्रेम, और भक्ति रस में भगवत विषय कृति का मतलब होता है एक भक्त का अपने भगवान के प्रति प्रेम। तो इस तरह से ये सारे कहीं ना कहीं एक ही टॉपिक के अंतर्गत आ जाते हैं। किसके अंतर्गत? श्रृंगार रस के अंतर्गत। तो दोस्तों, आपको भी ये वीडियो मेरा कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।